हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास टेंथ Social Science का बिल्कुल ऑफिशियल Blueprint देने जा रहा हूं 2025 में होने वाले Cbse बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए। अब इस Blueprint का सबसे बड़ा बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको ये समझ में आ जाएगा कि हमें कौन से चैप्टर की ज़्यादा अच्छे से तैयारी करनी है, क्योंकि जिस चैप्टर से ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे तो ऑब्वियसली हम उस चैप्टर की ज़्यादा अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो इसे तैयारी करके जाओ, आपके एग्जामिनेशन में 80 आउट ऑफ 80 भी आ सकता है। चलिए यहाँ से हम सबसे पहले Social Science का जो पेपर का लेवल है ये आपको मैं बताता हूँ, फिर आपको मैं Chapterwise भी बता दूंगा कि किस चैप्टर से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। आपके एग्जामिनेशंस में इस बार जो आपका 2025 में बोर्ड परीक्षा होगा ना, इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो रहेगा वो 37 रहेगा, जिसमें से जो टफ क्वेश्चन रहेंगे वो करीब 7 क्वेश्चन जो रहेगा वो टफ में रहेगा, जो कि ये सारे के सारे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होगा। अब ये जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है ये करीब 3 रहेगा इसी टफ क्वेश्चन में, असर्शन रीजन से टोटल 4 क्वेश्चन आएगा। तो इस तरह से 7 नंबर का जो रहेगा वो थोड़े टफ टफ टाइप में रहेंगे। इसके बाद जो मीडियम लेवल का क्वेश्चन रहेगा ये करीब 20 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे, इसमें भी कुछ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन शामिल रहेगा और कुछ इसमें प्रीवियस ईयर्स के भी क्वेश्चंस पूछा जाएगा। वही जो इजी क्वेश्चंस होंगे जिसको आप इजीली कर सकते हो, ज़्यादा आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी, वो करीब 10 होगा, जिसमें से कुछ क्वेश्चंस एनसीईआरटी के रहेंगे एंड कुछ मैप वाले क्वेश्चंस रहेंगे। एंड इतना पता होगा कि मैप से 2 नंबर का क्वेश्चन हिस्ट्री से आएगा, आगे मैं बताऊंगा कि कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, एंड 3 मार्क्स का क्वेश्चन ज्योग्राफी से आएगा। ठीक है, तो ये आपका Social Science का पेपर का लेवल हो गया, पैटर्न हो गया। अब देखो हिस्ट्री से इतना आपको पता होगा कि 20 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब हिस्ट्री में ये सब सारे चैप्टर्स आपके पोर्शंस हैं। सबसे पहले आपको नेशनलिज्म इन यूरोप पढ़ना है, फिर नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ना है। यहाँ से 2 मार्क्स का आपका मैप वाला क्वेश्चन भी पूछा जाएगा। तो एक चीज़ आप जान लो कि अगर आपका यहाँ से मैप वाला क्वेश्चन आ रहा है ना, तो इससे ज़्यादा मार्क्स का क्वेश्चन नहीं आएगा। आगे मैं बता रहा हूँ कि कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद जो आपका थर्ड चैप्टर है the making of a global world, इसमें ओनली 2 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। आगे मैं अच्छे से और समझाऊंगा कौन सा क्वेश्चन आएगा वो भी बताऊंगा, फिलहाल मैं आपको यहाँ पे ऐसे ही बता दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये आपका बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, इसमें से सिलेबस को बहुत सारा चीज़ को हटा दिया गया है। आपको इसमें केवल प्री मॉडर्न वर्ल्ड से लेके कॉन्क्वेस्ट, डिजीज एंड ट्रेड तक ही पढ़ना है। एंड इसके बाद एक ही चैप्टर और पढ़ना है, print culture and the modern world. तो बस यही पोर्शन है हिस्ट्री में, ठीक है। अब यहाँ पे देख लो, मैं आपको Chapterwise बता दे रहा हूँ, अपने किताब में टिक कर लेना किस चैप्टर से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। सबसे पहला चैप्टर है the rise of nationalism in Europe, इसमें से एग्जामिनेशन में 7 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से 1 मार्क्स वाले 2 क्वेश्चन आएंगे और एंड 5 मार्क्स वाले 1 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। मतलब कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो रहेगा ना एमसीक्यू में, ये करीब 2 रहेगा, और जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है इसमें से एक ही पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चंस भी आप कुछ देख सकते हो, इन क्वेश्चंस की भी आप तैयारी कर सकते हो, किस टाइप का क्वेश्चंस रहेगा लॉन्ग में शॉर्ट में यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे यहाँ 2 क्वेश्चन लॉन्ग के लिए दिया हुआ है, ठीक है, एमसीक्यू के लिए यहाँ पे 2 क्वेश्चन दिया हुआ है, ओके।
इसके बाद नेशनलिज्म इन इंडिया, यहाँ से आपके एग्जामिनेशन में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। मैप से आपके टू क्वेश्चन आएंगे। आप देखो नेशनलिज्म इन इंडिया में जो मैप का क्वेश्चन आएगा ना, इसमें केवल नाइन क्वेश्चन है मैप में, जो कि आप यहाँ पे देख रहे होगे। इन्हीं नाइन में से दो क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट गारंटीड है, वो आ जाएगा, ठीक है। अगर किसी को देखना होगा मैप वाला वीडियो, हमने अच्छे से समझाया हुआ है इन सभी मैप्स को, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, कमेंट करोगे तो ठीक है, तो कमेंट करना कि अगर चाहिए होगा तो। तो मैप से दो क्वेश्चन आएगा, फोर मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, और ये जो फोर मार्क्स वाला क्वेश्चन रहेगा ना, ये केस स्टडी बेस्ड में रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरह से आपका केस स्टडी बेस्ड में क्वेश्चन दिया जाएगा। इसके बाद थर्ड चैप्टर है making of a global world. अब मैंने पहले भी आपको बताया था कि इसमें से केवल टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब ये जो दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो ये केवल एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, ना तो इसमें मल्टीपल चॉइस कोई, कोई क्वेश्चन आएगा, ना ही लॉन्ग में कोई क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन आपका यहाँ पे देख लो किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, इन क्वेश्चंस की आप तैयारी कर सकते हो, ये आपकी परीक्षाओं में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है। मैं आपको ब्लू प्रिंट के साथ साथ क्वेश्चंस भी देते जा रहा हूँ। नेक्स्ट आपका चैप्टर है print culture and the modern world. इसमें से एग्जामिनेशन में फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, वन मार्क्स में जो एमसीक्यू होता है एमसीक्यू में दो क्वेश्चन आएगा और थ्री मार्क्स में एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। एमसीक्यू के यहाँ दो क्वेश्चन की तैयारी कर लेना, ये आपके एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। एंड लॉन्ग में थ्री मार्क्स में ये क्वेश्चन आप तैयारी कर लेना, ठीक है। तो हमने हिस्ट्री के सारे पोर्शंस करवा दिए हैं। अब आज हम आ जाते हैं अब हम इकोनॉमिक्स में। अब भाई इकोनॉमिक्स में भी इतना पता होगा कि ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन हमारे एग्जामिनेशन में रहेगा, चारों किताब से रहता है ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के। तो ट्वेंटी मार्क्स में पहला जो आपका चैप्टर है development sectors of the Indian economy, दूसरा चैप्टर पढ़ना है, मनी एंड क्रेडिट पढ़ना है, and globalisation and the Indian economy पढ़ना है। अब देखा जाए तो ये चैप्टर तो आपको फुल फुल तीनों पढ़ने हैं, ये तीन चैप्टर आपको फुल पढ़ना है, बट ये चैप्टर आपको पूरा नहीं पढ़ना है, इसमें केवल दो ही टॉपिक पढ़ना है। एक तो आपको पढ़ना है कि ग्लोबलाइजेशन होता क्या है और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिससे कि ग्लोबलाइजेशन को अफेक्ट पड़ता है। तो ये दो को, दो ही क्वेश्चन की आपको तैयारी करनी है, ठीक है। आगे मैं इसका क्वेश्चन और Chapterwise Blueprint भी यहाँ पे आपको दे रहा हूँ। सबसे पहले अगर हम डेवलपमेंट का बात करें तो इसमें केवल फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से दो दो मार्क्स के आपके दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन विथ आंसर्स आप यहाँ पे देख सकते हो, क्वेश्चन और आंसर्स मैंने यहाँ पे दोनों ही दे दिया। इस टाइप का क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, ठीक है। मे बी कि सेम यही क्वेश्चंस भी आपके एग्जामिनेशंस में आ जाए, तो क्वेश्चंस की तैयारी करते जाना। इसका अगला चैप्टर है sectors of the Indian economy. इसमें से एग्जामिनेशंस में सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक मार्क्स वाला एक क्वेश्चन और थ्री मार्क्स वाला दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो एक जो क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह से आप लोग का एक टेबल वगैरह दिया रहता है एंड इससे क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है एंड इस तरह से एक क्वेश्चन आपका आता है एमसीक्यू में, ठीक है। थ्री मार्क्स वाला दो क्वेश्चन भी आपका आएगा।
अगला चैप्टर नंबर थ्री है मनी एंड क्रेडिट। तो इससे एग्जामिनेशन में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, एक मार्क्स वाले एक क्वेश्चन एंड फाइव मार्क्स वाला एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो फाइव मार्क्स में किस टाइप का क्वेश्चन आपका बनेगा एंड वन मार्क्स में आपका कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन जो है वो दिया हुआ रहेगा। नेक्स्ट चैप्टर नंबर फोर है जो कि लास्ट चैप्टर है, globalisation and the Indian economy. तो इससे एग्जामिनेशन में थ्री मार्क्स तक क्वेश्चन आता है। इसमें से थ्री मार्क्स का एक ही क्वेश्चन आपका आएगा जिसमें पूछ दिया जाएगा ग्लोबलाइजेशन क्या होता है और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि ग्लोबलाइजेशन को अफेक्ट करता है। बस यही क्वेश्चन आता ही है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपका इसमें और कुछ भी नहीं आता है। तो ये दो कर लो, आपका ये चैप्टर ईजिली आपको थ्री मार्क्स देकर जाता है, ठीक है। ये चैप्टर आपको फ्री में थ्री मार्क्स देकर जाता है। आ जाते हैं आप ज्योग्राफी में, तो इससे भी ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन परीक्षा में आएगा। ये सब सारा आपका पोर्शन है, ठीक है। इसमें से केवल ये जो life lines of Indian economy, national economy है, ठीक है, life lines of national economy है, तो ये वाला चैप्टर डिलीटेड है, इसमें से सिर्फ मैप वाला क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बाकी इससे आपको पूरा पूरा तैयारी करना है। अब अगर पहला चैप्टर का बात करें रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, तो भाई इससे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता ही नहीं है। आप सोचोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है, क्वेश्चन आता ही नहीं है। बिल्कुल ये सच बात है। आप क्वेश्चन पेपर देख सकते हो, प्रीवियस ईयर जो भी Cbse ने पूछा हुआ है, इस चैप्टर से Cbse क्वेश्चन नहीं देती है, ठीक है। तो इसमें से एक भी क्वेश्चन आपका परीक्षा में नहीं आएगा, तो ये आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं होता है, ठीक है। स्कूल एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा बट बोर्ड एग्जामिनेशन में इसमें क्वेश्चन नहीं आता है। अगला चैप्टर है forest and wild life resources. तो इससे एग्जामिनेशन में थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से एक मार्क्स का एक क्वेश्चन एंड टू मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। एंड क्वेश्चन आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपका रहता है, कुछ इस प्रकार से स्टेटमेंट दिए हुए रहते हैं, ऑप्शन दिया हुआ रहता है, बताना है कौन सा सही है, ठीक है। अगला चैप्टर है वाटर रिसोर्सेज। इसमें से एग्जामिनेशन में फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, जिसमें से फोर मार्क्स का ही एक ही क्वेश्चन आता ही है, वो भी केज स्टडी बेस्ड में, ठीक है। वाटर रिसोर्सेज से एक क्वेश्चन केज स्टडी बेस्ड में पूछा जाएगा। इसके बाद है एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर से फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, दो मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, टू मार्क्स वाला एक क्वेश्चन एंड थ्री मार्क्स वाला एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो, ये थ्री मार्क्स वाला एक क्वेश्चन हो गया एंड यहाँ पे दो मार्क्स वाला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है। और एमसीक्यू में भी आपका ये क्वेश्चन बन सकता है, एक एक मार्क्स वाला दो क्वेश्चन भी दिया जा सकता है। अगला है मिनरल्स एंड एनर्जी रिसोर्सेज। इससे एग्जामिनेशन में फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन ही आपका आता है लॉन्ग में एंड इस प्रकार से आपका क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। क्वेश्चन ये आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी तैयारी करके जाओ, ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। अगला चैप्टर है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज। तो इससे एग्जामिनेशन में ओनली टू मार्क्स का ही क्वेश्चन आएगा और दो मार्क्स वाला केवल एक ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। दो मार्क्स वाला क्वेश्चन किस प्रकार से रहेगा तो आप यहाँ पे इसके क्वेश्चन को देख लो, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन जो है आपका पूछा जाता है। And life lines of national economy से मैंने पहले ही बोला है, एक मार्क्स का एक क्वेश्चन ओनली मैप में रहेगा एंड ये आपको देख लो मैप में बस यही प्लॉट करने के लिए रहता है, ठीक है। यहाँ पे आप जो देख सकते हो इन्हीं में से कोई एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है ना।
चलो अब आ जाते हैं लास्ट जो हमारी किताब चलती है पॉलिटिकल साइंस यानी कि सिविक्स। अब इसमें से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो रहेगा वो ट्वेंटी इसमें से भी रहेगा। इसमें आपको ये सब सारा पोर्शंस दिया गया है, power sharing, federalism, gender, religion and caste, political parties and outcomes of democracy. अब पावर शेयरिंग से अगर हम बात करें तो इसमें से एग्जामिनेशन में थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, एक मार्क्स का एक क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से मैप में थोड़ा सा मैप टाइप वाला क्वेश्चन रहता है एंड टू मार्क्स का एक क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हो किस प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में दिया हुआ रहेगा। अगला चैप्टर आ जाता है फेडरलिज्म, जो कि पॉलिटिकल साइंस का सेकेंड चैप्टर है। तो इससे एग्जामिनेशन में फोर मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, एक मार्क्स वाले दो क्वेश्चन पूछा जाएगा, मतलब दो क्वेश्चन ये एमसीक्यू में आएगा एंड दो मार्क्स वाला एक ही क्वेश्चन आएगा। जिस तरह से यहाँ पे क्वेश्चन आप देख सकते हो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। अगला चैप्टर आता है जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट। इससे एग्जामिनेशन में फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, तो एक मार्क्स वाला एक क्वेश्चन एंड थ्री मार्क्स वाला एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री मार्क्स में किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे एंड इस प्रकार से एक जो रहता टेबल जो रहता है दिया रहता है एंड आपको क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए रहते हैं एंड इसकी वैल्यू फाइंड करनी रहती है। इस तरह का एक क्वेश्चन आपका जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट से कंपेयर टाइप में रहता है। पॉलिटिकल पार्टीज़, इससे एग्जामिनेशन में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन इसमें से ज़्यादा पूछा जाता है, जिसमें से एक मार्क्स वाला एक क्वेश्चन एमसीक्यू में रहेगा एंड फाइव मार्क्स में एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है, एक ही रहेगा बट उसमें एक आपको ऑप्शनल क्वेश्चन भी मिल जाता है। तो कुछ इस प्रकार से जो क्वेश्चन है वो आपका पूछा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ पे देख लो। अगला चैप्टर है आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, जिसमें से एग्जामिनेशन में सिक्स थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। इसमें से एक ही क्वेश्चन ही आता है थ्री मार्क्स में। क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो किस तरह से जो क्वेश्चन है वो पूछा जाता है, इसका आंसर्स भी हमने लिख दिया है। क्वेश्चन आपका यही पूछा जाएगा, ठीक है, एग्जामिनेशन में यही सब आता है, तो इन क्वेश्चंस की भी तैयारी करते जाएं। देखो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। क्यों इंपॉर्टेंट थी? क्योंकि हम क्वेश्चंस के साथ साथ ये ब्लूप्रिंट के साथ साथ आपको क्वेश्चंस भी देते हुए जा रहे थे। ठीक है, तो आपको आपके एग्जामिनेशंस के लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर इसी तरह से अगर आपको अदर सब्जेक्ट के भी ब्लूप्रिंट चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना। Thank you, bye bye.